जय श्री कृष्णा। Laddu Gopal ke Bhakt में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आज गणेश चतुर्थी है, इसलिए गणेश चतुर्थी की आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज सभी के घरों में गणेश जी की पूजा हो रही है, साथ ही गणेश जी को अलग-अलग प्रकार के व्यंजन भोग भी लगाए जा रहे हैं। इन सब में सबसे ज़रूरी व्यंजन है मोदक। मोदक का भोग या तो हम खुद से बनाकर लगाते हैं या तो हम बाहर से मंगाकर भोग लगाते हैं, लेकिन हम मोदक का भोग ज़रूर लगाते हैं, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि गणेश जी को मोदक अति प्रिय है। पर क्या आप जानते हैं कि गणेश जी को मोदक इतना प्रिय क्यों है? चलिए इसके पीछे की कथा को जानते हैं। ये उस समय की बात है जब भगवान भोलेनाथ ने गणेश जी को अपने पास बुलाया और उनसे कहा कि पुत्र, मैं और तुम्हारी माता ध्यान में जा रहे हैं। तुम्हें इस बात का ख्याल रखना है कि कोई भी हमारा ध्यान भंग ना करे, इसलिए तुम कैलाश की सीमा पर जाकर ही खड़े हो जाओ। भगवान भोलेनाथ से आज्ञा पाकर गणेश जी कैलाश जी की सीमा पर जाकर खड़े हो जाते हैं। तभी वहाँ परशुराम जी आते हैं। परशुराम जी गणेश जी से कहते हैं कि उन्हें अंदर जाने दिया जाए, क्योंकि उन्हें भगवान भोलेनाथ से कुछ ज़रूरी चर्चा करनी है। पर गणेश जी उन्हें अंदर जाने से मना करते हैं। साथ ही उन्हें पिछली बातों का स्मरण भी होता है कि कैसे उन्होंने भगवान भोलेनाथ को माता पार्वती से मिलने नहीं दिया था। तभी उन्हें उनके शीश से हाथ धोना पड़ा था, क्योंकि उन्होंने भगवान भोलेनाथ पर शस्त्र उठाने की भूल की थी। तभी वे मन ही मन सोच लेते हैं कि वे भगवान परशुराम पर शस्त्र नहीं उठाएंगे। परशुराम जी को क्रोध आ जाता है और वे गणेश जी से आखिरी बार कहते हैं कि उन्हें अंदर जाने दिया जाए, नहीं तो वो उन पर शस्त्र उठा देंगे। गणेश जी हाथ जोड़कर खड़े हो जाते हैं। तभी परशुराम जी अपने परशु का प्रयोग करते हैं। क्योंकि ये परशु भगवान भोलेनाथ ने ही परशुराम जी को दिया था, इसलिए भगवान गणेश जी हाथ जोड़कर खड़े ही रहते हैं। उस परशु से भगवान गणेश का एक दंत टूट जाता है। उस टूटे हुए दंत का भी अपना एक महत्व है, वह उसकी भी अपनी एक कथा है। उसके बारे में मैं किसी और वीडियो पर चर्चा करूंगी। आज की चर्चा हमारी केवल मोदक पर ही है। तभी वहाँ भगवान भोलेनाथ आते हैं और इन सभी घटनाओं का महत्व बताते हैं। लेकिन इन सब के बीच गणपति जी को बहुत कष्ट हो रहा होता है। उनका दंत जो टूटा होता है उसके कारण गणपति जी कुछ भी खा पी नहीं पा रहे होते हैं। यहाँ तक कि वे अपने प्रिय मिष्ठानों का भी सेवन नहीं कर पाते।
तभी माता पार्वती से अपने पुत्र की पीड़ा नहीं देखी जाती और वे लड्डुओं को ही एक अलग आकार प्रदान करती हैं, जिसे मुंह में डालना और खाना बहुत सरल हो जाए। उस अलग आकार के लड्डुओं को ही मोदक का नाम दिया जाता है। गणपति जी उसे बड़ी सरलता से खा पाते हैं और बहुत लंबे समय तक वे उस मोदक का ही सेवन करते हैं। इसीलिए गणेश जी को मोदक अति प्रिय हो जाते हैं। तो देखा आपने हमारे गणपति जी को मोदक क्यों इतना प्रिय है। इसके साथ साथ गणेश चतुर्थी से जुड़ी हुई और भी कई वीडियोस मेरे चैनल पर अपलोडेड हैं, आप उन्हें भी ज़रूर देखिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा। उम्मीद करती हूँ आज की कथा आपको अच्छी लगी होगी। ऐसी ही और जानकारियाँ मैं आप तक लाती रहूँगी। तब तक के लिए हरे कृष्णा।